ओस्टियोमलेशिया, है ना, कैल्शियम की कमी से, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ओस्टियोमलेशिया। और जो वयस्क जो होते हैं ना उसमें होते हैं, कौन सा होता है बताओ? ऑस्टियोपोरोसिस, वेरी गुड। कौन सा होता है? ऑस्टियोपोरोसिस, है ना। तो ये जो है आपके कैल्शियम की कमी से होने वाले रोग है, है ना। बच्चों में खनिज लवण की कमी से मुख्य रूप से ये रोग होते हैं। इसके अलावा दूध में देखिए, ये तो बात होगी खनिज लवण के बारे में भी, खनिज कौन कौन से दूध के अंदर पाए जाते हैं, है ना। ध्यान रखिएगा, जो बच्चे होते हैं बच्चों में कैल्शियम की कमी से ऑस्टियोमलेशिया रोग होता है, जबकि जो वयस्क होते हैं वयस्क में कौन सा रोग होता है? ऑस्टियोपोरोसिस होता है। कौन सा होता है? ऑस्टियोपोरोसिस होता है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं विटामिन के बारे में, है ना। जैसा कि मैंने फर्स्ट क्लास में आपको बताया कि जो दूध होता है उसे संपूर्ण आहार कहा जाता है। संपूर्ण आहार का मतलब हर वो पोषक तत्व आपको दूध के अंदर मिल जाता है जिसकी आपको शरीर को आवश्यकता है, है ना। सभी प्रकार के पोषक तत्व मिल जाते हैं जिसकी अपने को शरीर को आवश्यकता है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है? संपूर्ण आहार कहते हैं। इसमें खनिज लवण है, प्रोटीन है, विटामिन है, वसा है, कार्बोहाइड्रेट, सारे के सारे हैं। तो दूध के अंदर लगभग सभी प्रकार के विटामिन आपको मिलते हैं। और विटामिन के बारे में आप सभी जानते हैं, अपन एक चैप्टर पढ़ चुके हैं उसके बारे में, है ना। और विटामिन दो प्रकार के होते हैं, सभी को पता ही है आपको, एक तो जल में विलय और एक वसा में विलय, अपन पहले पढ़ चुके हैं इसके बारे में, लास्ट क्लास में भी मैंने इसके बारे में आपको बताया था। फिर आते हैं आपके एंजाइम, है ना। एंजाइम यानी किण्वक, है ना। तो देखो दूध कितना इंपॉर्टेंट है यार, हर चीज उसके अंदर आपको मिल रही है, है ना। तो दूध के अंदर कई प्रकार के एंजाइम आपको मिलते हैं, lactase, phosphatase, amylase, protease, catalase, है ना। जो नाम आप याद रख सकते हो, है ना। स्ट्रेप्टोकाइनेज नहीं मिलेगा, है ना, वो ध्यान रख लेना, है ना। जो एंजाइम हमारे शरीर के लिए आवश्यक हैं, ऑक्सीडेज, रिडक्टेज यानी जो ऑक्सीकरण में भाग लेता है, अपचयन में भाग लेता है, प्रोटीएज हो गया, केटालेज हो गया, ligase, gyrase, oxidase, hydrolase, transferase यानी जो ट्रांसफर का काम करता है, है ना। ये सभी प्रकार के एंजाइम जो है दूध के अंदर पाए जाते हैं, सभी प्रकार के, ठीक है। अब जो प्रमुख जो घटक है वो आता है आपका जल जो दूध के अंदर पाया जाता है। ये सभी पदार्थ जो है ना किसमें घुले होते हैं? जल में घुले होते हैं। और इन सभी पदार्थों का जल में घुलने से क्या बनता है? कोलाइड बनता है। क्या बनता है? कोलाइड बनता है। तो गाय के दूध में अगर अपन बात करें जल की मात्रा जो होती है वो होती है कितनी? 86%, जबकि भैंस के दूध में कितनी होती है? 83%। ये जल की मात्रा होती है। गाय के दूध में जल की मात्रा कितनी होती है? 86% होती है। कितनी होती है? 86। और भैंस के दूध में कितनी होती है? 83% होती है। कितनी होती है? 83% होती है। ठीक है, तो ये तो हमने बात की दूध के संगठन के बारे में, जिसमें हमने कौन कौन सी चीजें डिस्कस की। एक बार मैं आपको बता देता हूं दूध में क्या क्या जो अपन ने पढ़ा। एक तो दूध में पाई जाती है वसा होता है, एक दूध के अंदर क्या होता है? लैक्टोज, जिसे अपन बोलते हैं दुग्ध शर्करा कहते हैं। दूध के अंदर होता है प्रोटीन, दूध के अंदर होते हैं खनिज लवण, दूध के अंदर होता है आपके विटामिन, दूध के अंदर आपके होता है जल, दूध के अंदर आपको मिल जाते हैं एंजाइम, है ना। तो ये सभी प्रकार के पदार्थ जो है जो हमारे शरीर के लिए ना, अगर मान लो आपसे ये पूछा जाए कि संतुलित भोजन की परिभाषा क्या होगी, है ना, आपसे कहा जाए कि संतुलित भोजन को परिभाषित कीजिए, तो अपन क्या बोलते हैं? छोटी क्लास में पढ़ा है आप सभी ने संतुलित भोजन के बारे में। भाई ऐसा भोजन जिसमें शरीर की आवश्यकता अनुसार सभी प्रकार के पोषक तत्व उपस्थित हो, उसे क्या कहते हैं? संतुलित भोजन कहते हैं। अब पोषक तत्व कौन कौन से, तो आप क्या बोलते हो? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, खनिज लवण, विटामिन, ये तो बोलते हैं। तो ये सारे के सारे किसमें मिल रहे हैं? दूध में मिल रहे हैं। इसलिए दूध को संपूर्ण आहार की संज्ञा दी जाती है। भी हमारे शरीर के लिए जितने भी जो पोषक तत्व हैं वो सब हमें मिल जाते हैं, किससे? दूध से मिल जाते हैं। इसलिए शुरू से ही आपको कहा जाता है कि दूध का सेवन कीजिए। लेकिन कई बार कुछ बच्चे नाटक करते हैं कि नहीं मुझे तो अच्छा नहीं लगता, ये फालतू की बहाने हैं, है ना। हाँ, अक्सर लड़कियों में देखा जाता है, है ना। <coughs> ये मेरा भी अनुभव है, है ना। मतलब फालतू के नाटक है यार, दूध पियो, है ना। वो कहते हैं ना, जब तक जियो उधार लेके घी पियो। <laughs> आ? ठीक है, चलिए तो अब अपन बात करते हैं कि ऐसे कौन कौन से घटक है जो दूध के संगठन को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं, है ना। तो दूध के संगठन को प्रभावित करने वाले कारक, दूध के संगठन संगठन को प्रभावित करने वाले कारक।
प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, है ना। हेडिंग वो सब बाद में लिखाएंगे, समझ लो आप पहले इसको अच्छे से। को कौन कौन से ऐसे कारक हैं जो दूध के संगठन को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं, ठीक है। सबसे पहला आता है पशु की जाति के बारे में। भाई अलग अलग प्रकार के जो पशु होते हैं उनका दूध क्या होगा, अलग अलग होगा, है ना। भैंस का दूध अलग होगा, गाय का दूध अलग होगा, बकरी का अलग होगा, भेड़ का अलग होगा, ऊंटनी का अलग होगा, है या नहीं है? इसका मतलब सभी प्रकार के पशु का दूध सेम थोड़ी होता है क्या? तो पशु की जाति है ना, वो भी क्या करती है, दूध के संगठन को क्या करती है, प्रभावित करती है, है ना। जैसे आप गाय का दूध पियो तो आप पियो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप महसूस करना, आप फील करना है। आज आपसे जिसके घर में गाय है, भैंस है, दोनों का आप दूध ट्राई करना, एक सप्ताह तक गाय का पियो और एक सप्ताह तक भैंस का पियो, आप खुद को महसूस हो जाएगा भी यार फर्क तो आता है, टेस्ट तो आता ही है, कलर तो आता ही है, शरीर के अंदर भी फील होने लगेगा अपने आप। भैंस का जो दूध होता है ना, थोड़ा ज्यादा फैटी होता है ना, आपको ऐसी फीलिंग आएगी जैसे मान लो गैस बन रही हो, जैसे कब्ज की जैसी कोई स्थिति आ रही हो, है ना, उसमें फैट्स ज्यादा होते हैं, है ना। और मैंने आपको बताया था कि जो वसा जो होती है वो दो प्रकार की होती है, एक तो होती है सफेद वसा, एक ऐसी होती है भूरी वसा, है ना। जो सफेद वसा जो होती है ना वो दूध में पाई जाती है, घी जिसे अपनी भाषा में अपन कहते हैं ना, दूध से मिलता है। जबकि भूरी वसा जो है आपकी तिलहन जो होता है, मूंगफली है, तिल है, सरसों है, जहां से तेल निकलता है वो है भूरी वसा। तो भूरी वसा का ऑक्सीकरण जल्दी हो जाता है। तो जो भैंस का जो दूध है उसके अंदर सफेद वसा की मात्रा ज्यादा है, वसा ज्यादा है, तो उसको ऑक्सीकरण होने में क्या लगेगा, समय लगेगा, जिससे आपको थोड़ा भारीपन जो है उससे महसूस हो सकता है, ठीक है। तो अलग अलग पशु की जो जातियां हैं उनसे पशु का जो दूध है वो भी आपको अलग अलग मिलेगा, गाय का अलग होगा, भैंस का अलग होगा, बकरी का अलग होगा। अगली जो दूसरा जो प्रभावित करने वाला कारक आता है वो आता है पशु की नस्ल, है ना। नस्ल का मतलब आप सभी को पता है, जब एक ही जाति के अलग अलग प्रकार के जो पशु होते हैं, है ना। जैसे मान लो आप भैंस की बात करते हैं तो जाफराबादी हो गया, मेहसाणा हो गया, मुर्रा हो गई, है ना, तो ये अलग अलग भैंसों की नस्ल हो गई, है ना। भदावरी है। जैसे अगर मान लो आप गाय की बात करते हैं तो गिर हो गई, थार पारकर हो गई, है ना, तो ये गायों की क्या हो गई, नस्ल हो गई, ठीक है ना। तो अलग अलग गायों की नस्लें हैं, अलग अलग भेड़ की नस्ल हो गई, बकरी की नस्ल हो गई, भैंस की नस्ल हो गई। तो अलग अलग नस्ल जो होती है उसमें भी दूध का संगठन क्या होता है, अलग अलग होता है, ठीक है। तो पहला जो प्रभावित करने वाला कारक है वो कौन सा है, पशु की जाति। दूसरा कौन सा हो गया, पशु की नस्ल। तीसरा आता है पशु की आयु।
ठीक है, एक पशु जो वृद्धावस्था में है, एक अभी नया नया इस मोड पे आया है कि वो दूध देने लगे, तो दोनों के दूध के संगठन में आप खुद विचार करो कि अंतर तो होगा। जो पशु एक वृद्धावस्था में पहुंच चुका है, ठीक है, उसमें दूध की मात्रा भी कम होगी तो दूध का संगठन भी क्या होगा, अलग होगा। ठीक है, एक अभी नया नया है, पहली बार बच्चा हुआ है उसके, ठीक है, तो उसके दूध का संगठन क्या होगा, अलग होगा, है या नहीं है? दूध का संगठन क्या होगा, अलग होगा। तो तीसरा कारक आ जाता है आपके पशु की आयु। ठीक है, फिर आता है आपके चारे का प्रयोग, किस प्रकार का चारा आप पशु को खिला रहे हो। जैसे अपन बात करते हैं वर्षा ऋतु में, अपने राजस्थान के संदर्भ में अपन बात कर रहे हैं मुख्य रूप से, है ना। और अपने यहाँ पर अगर मान लो हरे चारे की बात करें तो हरा चारा कब मिलता है पशु को? वर्षा ऋतु में मिलता है ना। हाँ, तो अच्छी बात है भाई, तुम्हारे पानी है तो तुम साल भर खिलाओ ना, क्या दिक्कत है। लेकिन ज्यादातर एरिया की अगर अपन बात करें तो ज्यादातर क्या मिलता है बताओ? ज्यादातर अपन ये कह सकते हैं कि जो वर्षा ऋतु होती है, वर्षा ऋतु में ही क्या मिलता है पशु को, आपकी जो चारा जो है, है ना, वर्षा ऋतु में हरा मिलता है, बाकी तो भूसे ही खाते हैं ना। तो वर्षा ऋतु में दूध का संगठन अलग होगा क्योंकि हरा चारा खाता है पशु। वर्षा ऋतु के अतिरिक्त हरा चारा नहीं मिलता है तो दूध का संगठन क्या होगा, अलग होगा, है ना। तो चारे के प्रयोग से भी अपन कह सकते हैं कि जो दूध का संगठन बदल जाता है। जैसे बिनोला की बात करते हैं, बिनोला तो जानते हो ना सब, कपास क्या बोलते हैं, काकड़ा, काकड़ी बोलते हैं ना, ठीक है। तो आपने देखा होगा ना गांव के अंदर के मान लो कि जैसे दूध आ, कोई जो गवाला जो होता है या दूध वाला जो होता है वो जब डेयरी के ऊपर लेकर जाता है तो वो कहता है ना भैंस कांकड़ा खा रही फेट अच्छी नहीं छावा, है ना। तो कह सकते हैं कि जब बिनोले खिलाए जाते हैं पशु को तो दूध में वसा की मात्रा क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। अब उसको ग्वाले को ये थोड़ी पता है कि फेट का मतलब वसा होता है, नहीं, उसको तो ये पता है कि फेट अच्छी आएगी तो मेरे को दूध के पैसे अच्छे मिलेंगे, मूल्य अच्छा मिलेगा, यही तो होता है उसका तो मकसद, और तो क्या है, है ना। तो अलग अलग प्रकार का जब चारा पशु खाता है तो चारे के साथ साथ क्या होता है, दूध का संगठन क्या होता है, बदलता है। फिर आता है मौसम का प्रभाव, है ना। मौसम के प्रभाव की बात करते हैं तो अलग अलग मौसम में दूध का संगठन क्या हो जाता है, बदल जाता है, है ना। मौसम जैसे वर्षा ऋतु है तो वर्षा ऋतु में दूध का संगठन जाहिर सी बात है बदलेगा, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया था, ठीक है, कि वर्षा ऋतु में पशु क्या खाएगा, चारा खाएगा। तो ये यहाँ पर दोनों चीजें लगभग लगभग सिमिलर हो जाती है, है ना। क्यों? क्योंकि चारा, हरा चारा कब खाएगा, वर्षा ऋतु में ही खाएगा, ठीक है। तो चारे और मौसम की चीजें अपन सिमिलर कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जब वर्षा ऋतु आएगी तो वर्षा ऋतु में पशु क्या खाएगा, हरा चारा खाएगा, हरा चारा खाएगा तो दूध का संगठन बदलेगा। वर्षा ऋतु के अतिरिक्त सर्दी का मौसम है, गर्मी का मौसम है, ठीक है, तो इस दौरान क्या होता है आपके <clears throat> पशु जो है मुख्य रूप से भूसा खाता है, सर्दियों में तो मुख्य रूप से भूसा ही खाता है पशु, ठीक है। गर्मी में तो खाते हैं, सर्दियों में ज्यादातर लोग भूसा खिलाते हैं, ऐसा मानते हैं कि सर्दी जो है गायब हो जाएगी, पशु को ज्यादा सर्दी लग रही है तो उसको सूखा चारा डाला जाता है, गीला चारा नहीं डालते, गीला चारा तो और ज्यादा ठंडा होगा, है ना, इसलिए कोशिश करते हैं। अगर मान लो जैसे आपसे कहा ना पॉपकॉर्न है, पॉपकॉर्न ज्यादा कब खाते हैं बताओ, गर्मी में खाते हैं या सर्दी में खाते हैं? सर्दी में खाते हैं ना, क्यों? क्योंकि वो ड्राई होते हैं, सूखे होते हैं, तो उसे गरम गरम खाते कोई दिक्कत नहीं है, है ना, और अच्छे भी लगते हैं आराम से सर्दी में गरम गरम, जो ड्राई है, गीली चीज मुंह में रखोगे तो ठंडी ठंडी है, लपड़ा तो है एक तरह से, है ना, ठीक है। तो मौसम की बात हो गई, आयु की बात हो गई, नस्ल की बात हो गई, जाति की बात हो गई। अगला आता है बीमारियों का प्रभाव। अगर कोई पशु बिल्कुल स्वस्थ है, उसको किसी प्रकार का रोग नहीं है, और जब पशु को किसी प्रकार का रोग नहीं है तो आप बिल्कुल कह सकते हो कि उसको अगर रोग नहीं है तो उसका दूध क्या होगा, स्वच्छ होगा, शुद्ध होगा। लेकिन अगर मान लो पशु में किसी प्रकार का रोग हो, मुख्य रूप से जो थनैला रोग होता है, थनैला के बारे में सुना है ना, एग्रीकल्चर में पढ़ा होगा, मुख्य रूप से जो थनैला रोग होता है जो थन में हो जाता है, तो उससे दूध का संगठन काफी ज्यादा क्या होता है, प्रभावित होता है। और ऐसे में यही कहा जाता है कि जब पशु रोगग्रसित हो तो उसका दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। अब प्रश्न ये उठता है कि सर हमें पता कैसे चलेगा कि पशु को रोग हो गया? उसके मुंह तो है नहीं कि वो बोलेगा कि मेरा पेट दर्द कर रहा है, है कि पेट में गुड़गुड़ हो रहा है, कुछ बोलेगा क्या? नहीं बोलेगा ना। इसलिए पशु का समय समय पर स्वास्थ्य परीक्षण करवाते रहना चाहिए। रोग ना हो इसके लिए सबसे अच्छा है कि पशु को साफ सुथरा रखे, साफ जगह पर उसको बांधा जाए, जहां पर पशु को रखा जाता है वो जगह साफ सुथरी होनी चाहिए, है ना। समय समय पर पशु की सफाई करनी चाहिए, है ना। आगे सब आएगा, है ना। ये चैप्टर बहुत इजी है, इसलिए तो कहा था कुछ नहीं है ये, इसमें सारी चीजें वही है जो आप अपने आसपास के परिवेश में देखते हो, है ना। घी कैसे बनाते हैं सबको पता है, दही कैसे बनाते हैं सबको पता है, मावा कैसे बनता है, पनीर कैसे बनता है, यही तो इसमें सीखना है अपने को। दूध की जांच कैसे करते हैं, है ना, कि दूध में कुछ मिलावट कर दी गई हो या मान लो कि नकली दूध है उसकी पहचान कैसे करेंगे, है ना। दूध में पानी मिलाया गया हो तो उसकी पहचान कैसे करते हैं, हालांकि वो अलग बात है सब मिलाते हैं, <laughs> है ना, लेकिन पहचान कैसे करेंगे, ये सब चीजें आएगी आगे धीरे धीरे, है ना। तो बीमारियों के प्रभाव की बात करते हैं। फिर आता है ब्यांत की अवस्था। ब्यांत का मतलब कितनी बार पशु बच्चा दे चुका है, है ना, उसके बारे में। और दूसरा ब्यांत के प्रारंभ की बात करते हैं। जैसे ही मैंने आपको बताया था ना, जब शुरुआत में अपन ने बात की थी कि जैसे ही पशु के बच्चा होता है तो उसके दस दिन का जो दूध है अपन उसको मार्केट मिल्क नहीं कहते हैं, है ना, क्योंकि उससे दुग्ध उत्पाद नहीं बनते, उसमें प्रोटीन की मात्रा ज्यादा होती है। और जैसे उस दूध को क्या किया जाता है, गर्म किया जाता है, तो प्रोटीन जो है फट जाती है, जिसे अपन बोलते हैं ना कि विकृतीकरण हो जाता है उसका। क्या हो जाता है? विकृतीकरण हो जाता है, ठीक है। तो ब्यांत की अवस्था यानी ब्याने के तुरंत बाद या दस दिन तक पशु का दूध का संगठन अलग होता है। उसके बाद जैसे जैसे समय बढ़ता जाता है, दूध का संगठन क्या होता जाता है, बदलता जाता है, और फिर से वही ब्याने का समय आता है, है ना, तो फिर वापस दूध का संगठन क्या हो जाता है, बदल जाता है। तो ब्याने के तुरंत बाद और ब्याने से पहले दूध का संगठन बदल जाता है, बीच में दूध का संगठन लगभग लगभग क्या रहता है, सेम रहता है। ये हो गई आपकी ब्यात की अवस्था। अगला आता है दूध दोहने की अंतराविधि। दूध दोहने का जो समय अंतराल है, आप जो दूध निकाल रहे हो पशु से, उसका समय अंतराल कितना है। आपने दूध निकाला, घंटे भर बाद फिर आप लोटा लेके पहुंच गए, थोड़ा और लूंगा, फिर आधे घंटे बाद मेहमान आ गए, थोड़ा और दे दे, तो मशीन थोड़ी है, है ना। तो दूध दोहने की अंतराविधि इसमें भी प्रभावित होगा, दूध की मात्रा प्रभावित होगी, संगठन प्रभावित होगा कि आप दूध निकाल कब रहे हो। जनरली ऐसा देखा गया कि दूध दोहने की जो अंतराविधि होती है, समय की बात करते हैं, है ना। जब पशु दिन में जो होता है ना घूम फिर के आता है, और शाम को जब आप दूध निकालते हो तो शाम को क्या होता है, दूध की मात्रा कम होती है, लेकिन उसमें वसा की मात्रा क्या होती है, अधिक होती है, है ना। शाम को क्या होता है कि जब आप दूध निकालते हो तो पशु दिन भर घूम के आता है। देखो पशु को भी गर्मी तो होती है, दिखती नहीं है, इसका मतलब क्या हुआ, पशु गर्मी तो होती है उसको भी, उस पर उसके शरीर पर तुमसे भी ज्यादा बाल है, है ना। तो जब पशु दिन भर घूम के आता है नहीं, वो व्यायाम कर लेता है, ठीक है, व्यायाम कर लेता है, तो जब उसको गर्मी होती है, गर्मी की वजह से दूध के अंदर यानी कुछ मात्रा उसकी उत्सर्जित हो जाती है जल की, जिस वजह से शाम को जो दूध आप निकालते हो ना, दूध की मात्रा कम होती है, लेकिन उसमें तुलनात्मक रूप से वसा क्या होती है, ज्यादा होती है। और जब आप सुबह का दूध निकालोगे ना, तो सुबह के दूध में आप देखोगे कि दूध की मात्रा ज्यादा है, लेकिन फैट यानी वसा क्या होगी, कम होगी। आप ये चीज ट्राई करके देखना, है ना, रट्टा नहीं मारना है हर चीज को भाई। ये ऐसा टॉपिक है जो आपके घर के आसपास परिवेश में आज ही कर लेना, है ना। अभी सर्दी का मौसम है, अभी तो बाहर तो धूप भी नहीं है जबरदस्त, <laughs> तो मौसम भी ठंडा हो रखा है जबरदस्त, लेकिन घर पे ट्राई करना। आज शाम का दूध निकालो तो घर वालों को बोलना नहीं आज डेयरी पे मैं लेके जाऊंगा, है ना। जाना और देख के आना, और दूध की मात्रा भी नोट कर लेना, फैट भी देख लेना, फिर कल सुबह वापस देख के आना, दूध की मात्रा देख लेना, है ना। मात्रा देखने के बाद फिर उसकी फैट भी देखना, सुबह और शाम का क्या करना, कंपैरिजन करना, है ना, कंपैरिजन करना, है ना। तो आप खुद नोट करोगे ये चीज, है ना। तो जब पूरे दिन पशु घूम के आता है तो दूध की मात्रा कम हो जाती है, वसा की मात्रा उसमें ज्यादा होती है, क्योंकि जल क्या होता है ना, पसीने के रूप में उत्सर्जित हो जाता है, ठीक है। वही चीज आपकी किस पर आती है, व्यायाम के ऊपर लागू हो जाती है। किस पर लागू हो जाती है, व्यायाम के ऊपर लागू हो जाती है। अगर पशु को अगर आप व्यायाम कराओगे, व्यायाम कराओगे तो वही पसीना होगा, है ना। तो व्यायाम भी जरूरी है पशु के स्वास्थ्य के लिए। तो ये वो कारक हो गए जो दूध के संगठन को प्रभावित करते हैं। अब मुझे बताओ क्या इसमें कुछ मुश्किल था ऐसा? चैप्टर में मैंने एक एक चीज आपको बताई भी कौन कौन सी चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बस उसको तैयार करो ना यार, बाकी फालतू में क्या टेंशन लेनी है, मस्त रहो, है ना। भाई केमिस्ट्री की सबसे खास बात क्या है, इजी बहुत है, है ना। Chemistry is a innocent subject, भोला भाला सब्जेक्ट है ना। फालतू की मेहनत कर रहे हो उसे कोई मतलब नहीं है, है ना। तो काम वो करो जो सार्थक हो, जिससे सफलता मिलती हो। फालतू की मेहनत करोगे उससे कोई मतलब नहीं है, मैं सही कह रहा हूं। इससे एक छोटी कहानी सुनाते चलो आज तुम्हें, है ना। <laughs> देखो ये कहानी का नाम सुनते देखो इसके चेहरे पर जो मुस्कान आई, देखो तेज, अब जाके एक्टिव हुआ जैसे ये। एक बार क्या हुआ, जंगल में देखो दो तरह के लोग थे, एक तो थोड़ा जल्दी समझ में आ जाता है, एक तो थोड़ा लेट समझ में आता है। जंगल में शेर का बर्थडे था, तो सभी जानवरों को इनवाइट किया गया, भाई चलो शेर का बर्थडे है, शाम को केक काटा जाएगा, शेर पार्टी देंगे, जंगल के राजा साहब क्या देंगे, पार्टी देंगे। तो सब जानवर इकट्ठे हुए, भाई चलो ठीक है, भाई राजा है, राजा का आदेश है तो जाना पड़ेगा। सब जानवर वहां इकट्ठे हुए, केक वेक काटा गया, सबने शेर को केक खिलाया, है ना, सब बैठे थे। फिर शेर ने एक जोक सुनाया, सारे जानवर बहुत हंसे, बहुत हंसे, सब हंस रहे थे मजे से, हंस हंस के पेट दर्द करने लगे कि क्या जोक सुनाया, मजा आ गया, ठीक है। लेकिन जिराफ जो है गुमसुम बैठा था। फिर थोड़े दिन बाद क्या हुआ, जंगल में कटाई होने लगी, जंगल की कटाई शुरू हो गई, सब जानवर चिंतित हो गए। शेर ने इमरजेंसी मीटिंग बुलाई। अब सब जानवर दुखी, शांति से बैठे विचार कर रहे हैं, भाई क्या किया जाए, लोग जंगल को काट रहे हैं, विचार विमर्श कर रहे हैं, चिंता में है सब। जिराफ जोर जोर से हंस रहा है, बहुत जोर जोर से हंस रहा है। वो खरगोश ने कहा तेरा दिमाग खराब है, है? आज इतना सीरियस मैटर चल रहा है और तू हंस रहा है, और जब उस दिन जब हंसना था तो तू गुमसुम बैठा था। तो जिराफ ने कहा बात ऐसी है कि वो जोक जो उस दिन सुनाया था ना वो आज मेरे समझ में आया, इसलिए हंस रहा हूं ना। तो तुम्हारे में बहुत सारी ऐसी स्थिति है ना। अब वो तो बात होगी जोक की, मेन बात करते हैं कि <laughs> फालतू की मेहनत की बात करते हैं। उसी मीटिंग में जब सारे जानवर जो है शेर को अप्रिशिएट कर रहे थे, शेर की बात मान रहे थे, तो बंदर को थोड़ा अजीब लगा था, अरे यार ये क्या माजरा है, सब साले इसकी बात मानते हैं। उसने कहा देखो मेरी ये मानना है कि दुनिया में हर देश में सभी ने लोकतंत्र अपना लिया है, तो हमें भी अब लोकतंत्र अपनाना चाहिए। मतलब मतलब जंगल में चुनाव होने चाहिए, शेर का बेटा ही जंगल का राजा क्यों बने भैया, हमें भी मौका मिलना चाहिए। सभी जानवर ने कहा बात तो बिल्कुल सही कह रहा भाई, होना चाहिए, सबको मौका मिलना चाहिए, सभी ने लोकतंत्र अपना लिया, जितने भी मानव प्रजाति है सबने लोकतंत्र अपनाया, अपने को भी करना चाहिए। तो शेर को यह था कि यार मेरे सामने कौन खड़ा होगा, बने लिए अपना लो लोकतंत्र, जीतेंगे तो अपने। शेर ने कहा चलो ठीक है, तुम कह रहे हो तो लोकतंत्र अपना लेते हैं, क्या दिक्कत है, अपना लो लोकतंत्र।
चलो ठीक, डेट फिक्स हो गई भी, चुनाव होंगे जंगल में, कैंडिडेट फिक्स हो गए, हाथी ने भी फॉर्म भरा, बंदर ने भी फॉर्म भरा, शेर ने भी फॉर्म दाखिल किया, खरगोश ने भी दाखिल किया, ठीक है। अब जंगल में प्रचार चल रहा है जोर शोर से, चुनाव का जोर शोर से चल रहा है। शेर है, हाथी है, खरगोश है, बंदर है, अपनी अपनी तरफ से लुभाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। शेर इतनी कोशिश नहीं करा, उसको थोड़ा कंफर्म था कि भी जीतेंगे तो अपन ही है भाई, इतने टाइम से राज कर रहे हैं अपन, है ना। बंदर जबरदस्त तरीके से काम कर रहा है भाई, तेरे को देख आम खाना, देख अभी लेके आता हूं, देख मैंने तेरे को आम तोड़ के दिया, शेर नहीं दे सकता, है ना। वहां जाना, चल ये कर देता हूं फटाफट, फुदक फुदक के देख, फिर बता रहा और रहा है कि देख जो काम मैं कर सकता हूं शेर नहीं कर सकता, तो शेर को बोल आम तोड़ के दिखा, नहीं कर सकता, मतलब तुम्हारी सारी समस्याओं का समाधान मेरे पास है, ठीक है। चुनाव हुए, परिणाम आए, बंदर की औलाद जीत गई। अब जंगल का राजा बन गया कौन? बंदर। अब बाकी जानवर को तो जिंदगी में कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन समस्याएं आ गई किसके सामने? शेर के सामने। समस्या ये थी कि पहले जब शेर कहीं रास्ते से गुजरता था तो सारे जानवर डरते थे, भाग जाते थे। अब उससे कोई डरता ही नहीं है। अब शेर को बड़ा अजीब लगा, यार ये तो मामला बहुत गड़बड़ हो गया, अपनी तो वैल्यू ही नहीं है कोई। उसने कहा कुछ तो करना पड़ेगा। तो एक दिन उसने क्या किया, जो बकरी का बच्चा उसको पकड़ के बैठ गया शेर। अब बकरी उसके पास आई, शेर के पास, कि बच्चे को छोड़। शेर नहीं छोड़ूंगा, बोल क्या कर लेगी। तो बकरी ने बोला कि देख छोड़ ले, फिर अंजाम बुरा होगा, अगर नहीं छोड़ूंगा क्या कर लेगी? तो मैं राजा साहब के पास जाऊंगा। कि जा देख लेते तेरे राजा को बुला के लिया, नहीं छोड़ूंगा मैं। बकरी गई बंदर के पास कि राजा साहब, राजा साहब, शेर ने मेरे बच्चे को पकड़ लिया। तो बंदर खड़ा हुआ, अच्छा उसकी इतनी हिम्मत मेरे होते हुए, चल अभी छुड़ा दे तेरे बच्चे को। अब आगे की कहानी समझना। अब ये रहा पेड़, इस पेड़ के नीचे बैठा है कौन? शेर बैठा है उस बकरी के बच्चे को पकड़ के। अब यहां ये पेड़ और भी है इस तरह से, ये मान लो पेड़ हो गया, ये पेड़ हो गया, पेंटिंग का क्या है समझ लो तुम। अब यहां खड़े हैं, एक तो बंदर खड़ा है और बकरी खड़े हैं। अब यहीं से ये बंदर खड़ा खड़ा आवाज लगा रहा है शेर को, देख इसके बच्चे को छोड़ दे। तो शेर ने कहा भाई नहीं छोड़ूंगा, देखिए राजा का ऑर्डर है, शेर के इस बच्चे को छोड़ दे। तो शेर ने कहा नहीं छोड़ रहा, बोल क्या कर लेगा राजा है तो क्या कर लेगा, देख अंजाम ठीक नहीं होगा, पहले ठीक ठीक समझा रहा हूँ, छोड़ दे। तो नहीं छोड़ूंगा। अच्छा नहीं छोड़ा, तेरी तो भी देखता हूँ। बंदर चढ़ा इसके ऊपर, यहां से फुदक के यहां गया और यहां आके बोलता है देख बच्चे को छोड़ दे वरना ठीक नहीं होगा। शेर ने कहा नहीं छोड़ूंगा। नहीं छोड़ेगा, मैं कह रहा हूं छोड़ दे। जैसे शेर थोड़ा खड़ा हुआ, बंदर भग के फिर यहां आ गया वापिस। एक घंटे से बंदर यहां आके बार बार बोल के जा रहा है कि छोड़ दे बच्चे को, छोड़ दे बच्चे को, छोड़ दे। एक घंटा हो गया, दो घंटा हो गया, तीन घंटे हो गए।
बस वही भाग दौड़ कर रहा है, यहाँ से इस पेड़ से इस पेड़ पे, इस पेड़ से इस पेड़ पे। शेर ने बच्चे को छोड़ा नहीं। अब बकरी ने कहा भाई ये क्या मजाक कर रहा है भाई, पांच घंटे हो गए उछल कूद कर रहा है, बच्चे को छोड़ा। उसने कहा देख मेरी कोई गलती नहीं है, मैं प्रजा के लिए फुल दौड़ भाग कर रहा हूं, मेरी दौड़ भाग में कोई कमी है क्या? कोई कमी नहीं है, पांच घंटे से दौड़ भाग कर रहा हूं तेरे लिए, दौड़ भाग में कोई कमी है क्या? मेरी दौड़ भाग में कोई कमी नहीं है, फुल मेहनत कर रहा हूं मैं। तो मुझे ऐसी मेहनत का क्या मतलब है? अगर तुम भी इस प्रकार की मेहनत करते हो तो कोई मतलब है क्या बताओ? इसका कोई परिणाम निकला क्या बताओ? कोई परिणाम नहीं निकला। तो ये बंदर जैसी मेहनत नहीं करनी है, मेहनत वो करो जिससे कुछ परिणाम निकल रहा हो, ये कह रहा हूं मैं, है ना। आप बस चार घंटे पांच घंटे छह घंटे से पढ़ रहे हो, याद कुछ हो ही नहीं, है ना। तो ये थोड़े दिमाग में रखो भी, पढ़ने का जो तरीका है वो ध्यान में रखो। भाई आपने जो साल भर मेहनत की है ना, उसका निचोड़ निकालना है आपको, सवा तीन घंटे के अंदर निकालना है ना। चलिए तो आगे बात करते हैं अपन। <laughs> क्या हुआ? अच्छा अच्छा, हाँ ठीक है ठीक है। हाँ तो अपन बात करते हैं आगे, टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। दूध के बारे में बात कर रहे थे, दूध के भौतिक गुण के बारे में बात करते हैं, है ना। दूध के भौतिक गुण के बारे में बात करते हैं तो देखिए दूध का रंग आप सभी को पता ही है, दूध का रंग कैसा होता है? सफेद होता है। दूध कैसा होता है? सफेद रंग का होता है। किस रंग का होता है? सफेद रंग का होता है। गाय के दूध में थोड़ी कैरोटीन की मात्रा क्या होती है? ज्यादा होती है। और कैरोटीन मैंने पहले बताया था, कैरोटीन की वजह से दूध कैसा होता है? दूध में थोड़ा पीलापन आ जाता है। गाय के दूध में कैरोटीन की मात्रा अधिक होने की वजह से उसमें थोड़ा क्या जाता है? पीलापन आ जाता है। दूध स्वाद में कैसा होता है? मीठा होता है। कैसा होता है? मीठा होता है। दूध का जो आपेक्षिक घनत्व है ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, 1.028 से 1.030 है ना। दूध का आपेक्षिक घनत्व आपसे पूछा जा सकता है, कितना होता है? 1.028 से 1.033 है ना। ये टेम्परेचर ध्यान रखना है, है ना। सामान्य ताप रही है 60 डिग्री फ़ारेनहाइट पर अगर अपन बात करते हैं, 60 डिग्री फ़ारेनहाइट पर अगर अपन बात करें तो वो होता है 1.032, 60 डिग्री फ़ारेनहाइट के ऊपर, है ना। तो दूध का आपेक्षिक घनत्व आपसे पूछा जा सकता है, ध्यान रखना। दूध का जो उबाल बिंदु जो होता है, उबाल बिंदु का मतलब क्वथनांक, है ना। दूध का जो क्वथनांक होता है वो होता है 101 डिग्री सेल्सियस, ये भी पूछा जा सकता है। दूध का जो क्वथनांक होता है ना वो कितना होता है? 101 डिग्री सेल्सियस होता है। जबकि हिमांक बिंदु जो होता है ना, जितने पे वो जम जाता है, है ना, हिमांक बिंदु जो होता है वो होता है माइनस जीरो पॉइंट बावन से माइनस जीरो पॉइंट छप्पन डिग्री सेल्सियस, ये होता है दूध का कौन सा हिमांक बिंदु होता है, यानी जितने पे दूध क्या हो जाएगा, जम जाएगा, है ना, है ना, ठोस के रूप में जम जाता है ना। जैसे जल का हिमांक बिंदु क्या होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस होता है ना, जीरो डिग्री पर जल क्या होता है, बर्फ में बदल जाता है। उसी प्रकार से दूध उबलना शुरू करेगा एक सौ डिग्री पर और जम जाएगा माइनस जीरो पॉइंट बावन से माइनस जीरो पॉइंट छप्पन डिग्री सेल्सियस के बीच में दूध क्या हो जाता है, जम जाता है। बात करते हैं दूध की पीएच की, है ना, पीएच की बात करते हैं तो छह पॉइंट चार से छह पॉइंट सात तक होती है, है ना। दूध की जो पीएच है छह पॉइंट चार से छह पॉइंट सात, यानी अपन कह सकते हैं दूध की प्रकृति अगर आपसे पूछ ले तो अपन कह सकते हैं दूध कैसा होता है, हल्का अम्लीय होता है, है ना। दूध जो होता है कैसा होता है, हल्का अम्लीय होता है, है ना। भाई सात होती तो क्या हो जाएगा, उदासीन हो जाएगा ना, सात से कम है तो दूध की पीएच जो होती है छह पॉइंट चार से छह पॉइंट सात होती है, मतलब दूध कैसा होता है, हल्का अम्लीय होता है। दूध की जो चालकता की बात करते हैं, विद्युत चालकता को लेकर ध्यान रखना, दूध की अगर चालकता की बात करते हैं तो ये होती है zero point zero zero five, है ना, zero point zero zero five महोज, है ना, एम एच ओ, है ना, ये लिख सकते हो, या इसकी जगह ये भी लिख सकते हो zero point zero zero five ohm inverse या zero point zero zero five siemens, है ना। इसका मतलब क्या होता है, साइमन या सीमेंज, सीमेंज या साइमन, है ना, ये सभी एक ही बात है, है ना। ये क्या होती है, दूध की विद्युत चालकता होती है, है ना, दूध की विद्युत चालकता होती है, ठीक है। दूध की अगर अपन बात करते हैं आपके गणत्व की, गणत्व की तो बात कर लेना अपन ने, अपवर्तनांक की बात करते हैं one point three three, one point three four four zero होता है ना, one point three four four zero, one point three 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 four four है ना, एक बार चेक कर लेना, I think one point three three sorry three four four zero, check कर लेना एक बार, ये है क्या, ये है क्या, चलो है ना, फोर फोर जीरो से लेकर कितना होता है, one point three four three four eight zero है ना। ये होता है दूध का आपेक्षिक घनत्व होता है, अपवर्तनांक, सॉरी घनत्व नहीं, अपवर्तनांक, घनत्व बार बार याद आ रहा है, ठीक है। तो ये आपके दूध के भौतिक गुण, यहां से कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं दूध के भौतिक गुणों को लेकर, ठीक है, क्लियर। हाँ, वैधानिक मानक बात करेंगे, देखिए दूध के जो वैधानिक मानक है नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे, अभी थोड़ा इसको लिख लेते हैं, है ना। तो आज की क्लास में कोई समस्या हो तो पूछ लो, फिर इसके बारे में लिखाते हैं।
कोई दिक्कत नहीं है, लिखें फिर इसके बारे में। हम्म, हाँ, नहीं नहीं नहीं, चलो तो हेडिंग लगाओ, खनिज तक तो लिखा जाता ना, खनिज तक। विटामिन।